मैं आपको ओबीसी आरक्षण के बारे में पूरा इतिहास बताना चाहूँगा। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब भारत के प्रधानमंत्री वाजपेयी जी बने, वाजपेयी जी सरकार द्वारा राजस्थान के जाटों को ओबीसी में आरक्षण दिया गया। केंद्र और राज्य दोनों जगह 31 जिलों को आरक्षण मिला, लेकिन भरतपुर और धौलपुर दो जिलों को वंचित रख दिया गया। सन 2000 में पंचायत चुनावों से पहले जो आज सरकार है, गहलोत सरकार थी, कांग्रेस सरकार ने भरतपुर धौलपुर के जाटों को राज्य में आरक्षण दिया। लंबा संघर्ष चला, लंबी लड़ाई चली। जब नौ स्टेट को आरक्षण दिया गया 2013 में मनमोहन सिंह सरकार द्वारा, उसमें भरतपुर धौलपुर के जाटों को भी केंद्र में आरक्षण दिया गया। दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है, 10 अगस्त 2015 को नौ स्टेट का आरक्षण खत्म हुआ, उसके साथ साथ भरतपुर धौलपुर का केंद्र और राज्य दोनों जगहों का आरक्षण खत्म कर दिया गया। 10 अगस्त के बाद फिर हमको आंदोलन करना पड़ा। 23 अगस्त 2017 तक आंदोलन चला। आंदोलन चलने के बाद समझौता हुआ। 23 अगस्त 2017 को ओबीसी आयोग की जो कमीशन की रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट के आधार पर भरतपुर धौलपुर के जाटों को राज्य सरकार द्वारा आरक्षण दिया गया। उस समय समझौता में जो शर्तें रखी गई, वो शर्तें ये थीं। पहली शर्त ये थी कि केंद्र की आरक्षण के लिए राज्य सरकार नोटिफिकेशन करके अपनी सिफारिश की चिट्ठी भेजेगी। जब 31 जिले ऑलरेडी राजस्थान के पहले से ही केंद्र और राज्य में आरक्षण का लाभ ले रहे हैं उन्नीस सौ अट्ठानवे से, तो भरतपुर धौलपुर के जाटों ने क्या गुनाह किया है? अब पहले ये कहा गया कि आयोग की रिपोर्ट नहीं हुई है। अब हमें जो 23 अगस्त 2017 को आरक्षण मिला, आयोग की रिपोर्ट के बाद राज्य सरकार ने हमें आरक्षण दिया है, तो राज्य सरकार ने अभी तक केंद्र के आरक्षण के लिए अपनी सिफारिश की चिट्ठी नहीं भेजी। सबसे पहली मांग हमारी यह है कि राज्य सरकार केंद्र सरकार को अपनी सिफारिश की चिट्ठी भेजे कि भरतपुर धौलपुर के जाटों को केंद्र में आरक्षण दिया जाए। दूसरी मांग जो 2013 से 17 तक हमारे युवा विभिन्न सरकारी महकमों में परीक्षा पास कर चुके हैं, हाई कोर्ट का आदेश है, आदेश के बावजूद भी सरकार ने अभी तक नियुक्ति नहीं दी। दूसरी मांग हमारी यह है कि चयनित अभ्यर्थियों को अविलंब सरकारी नौकरियों में पदस्थापन किया जाए। तीसरी मांग है जो समझौता में तय हुई थी, 2015 से 2017 तक आरक्षण आंदोलन के दौरान जो मुकदमे लगे उन मुकदमों को वापस लिया जाएगा, लेकिन अभी तक उस मुद्दे पर भी कोई पहल सरकार ने नहीं की। इन तीन सूत्री मांगों को लेके आज हमारी पहली पंचायत, ऐतिहासिक गांव पथेना में आयोजित की गई है। इसके बाद विभिन्न बड़े-बड़े स्थानों पर जो हमारे चयन हमने कर रखा है हमारी संघर्ष समिति ने, उन जगहों पर हम और महापंचायत करेंगे। और अगर हमें जरूरत पड़ी और सरकार ने हमें मजबूर किया तो इतना बड़ा आंदोलन होगा, सरकार सपने में भी सोच नहीं सकती। और इस आंदोलन में हमारी पहली रणनीति है कि हम सरकारी संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएं, किसी भी तरह की कोई तोड़फोड़ और आगजनी नहीं करें। लेकिन आंदोलन ऐसा होगा ना रोड मार्ग से ना रेल मार्ग से कोई भी वाहन हम निकलने नहीं देंगे।
नेम सिंह जी, ये आंदोलन ही एकमात्र रास्ता रह गए हैं मांगों के लिए।
आंदोलन करना कभी कोई शौक में नहीं किया जाता। वो कहते हैं कि भावना से बड़ा भगवान नहीं होता, कल्पना से बड़ा पाषाण नहीं होता। ये मजबूरी मानव को गिराती है, वरना जन्म से कोई गुनाहगार नहीं होता। हम आज भी कह रहे हैं आंदोलन हमारा शौक नहीं है। अगर हमारी सरकार हमारी बातों को गंभीरता से लेके तुरंत सरकार चाहे तो एक मिनट में हमारी मांगों को पूरा कर सकती है। हम सरकार को धन्यवाद देंगे। हमें कोई शौक थोड़ी हम पटरियों पर जाएं, सड़कों पर जाएं, हमारा कोई शौक नहीं है। लेकिन इस लोकतंत्र में सरकार चाहती है कि अराजकता फैले, आंदोलन हो। सरकार के पास विकास के काम करने के लिए समय नहीं है। वो आंदोलनों में प्रदेश का और देश का विनाश चाहती हैं। इसलिए मजबूरी में अपने हक के लिए मनवाने के लिए, अपने हक को मानने के लिए सड़क पर और पटरी पर आना मजबूरी है।
तो ये जो आप कह रहे हैं सरकार चा, चाहे तो एक मिनट में हो सकता है, तो पेच कहाँ अड़ा हुआ है?
ये सरकार की मंशा में खोट है। अब आप मुझे ये बताओ, हाई कोर्ट के आदेश के बावजूद भी जो बच्चे हैं जिन्होंने परीक्षा पास की उनको नियुक्ति नहीं दी जा रही। डीओपी के चक्कर लगा लगा के बच्चे थक गए। हाई कोर्ट का आदेश भी अगर सरकार नहीं मान रही तो क्या सरकार की मंशा में खोट नहीं है? राज्य में आरक्षण मिल गया तो केंद्र के लिए चिट्ठी नहीं लिखी, क्या मंशा में खोट नहीं है? मुकदमे वापस नहीं लिए, क्या मंशा में खोट नहीं है? जो समझौता में तय हुआ है उसका सरकार अगर पालन नहीं कर रही तो निश्चित तौर पर सरकार की मंशा में खोट है।
नहीं तो ये मतलब ये सरकारें ऐसा क्यों करती हैं कि ये समझौते भी कर लेती हैं और फिर
ये अब ये अब राजस्थान की सरकार के माननीय मुख्यमंत्री गहलोत साहब से पूछें।
नेम सिंह जी, इस चर्चा के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने ये कीमती समय हमारे लिए निकाला।